Welcome you all friends, आज हम Longterminvestment में ऐसी कंपनी के बारे में बात करेंगे जिसका बिजनेस Stockmarket के ऊपर डिपेंड करता है। अगर Stockmarket खत्म होगा तभी इस कंपनी का बिजनेस खत्म होगा और हम जानते हैं कि Stockmarket कभी खत्म नहीं हो सकता है और ऐसे ही चलता रहेगा। और इस सेक्टर का नाम है स्टॉक एक्सचेंज एंड रेटिंग और कंपनी का नाम है Central Depository Service India Limited. अब हम इस स्टॉक के परफॉर्मेंस के बारे में बात करेंगे। इस स्टॉक का प्राइस 3 जून 2017 को दो सौ बावन रुपये था, 26 जून 2020 को दो सौ इकसठ रुपये था, 23 जनवरी 2021 को पाँच सौ सैंतालीस रुपये था और 19 जुलाई 2021 को इस स्टॉक का प्राइस पंद्रह सौ रुपये था। और इस स्टॉक ने एक सप्ताह में 21% का रिटर्न दिया है, एक महीने में चौवन परसेंट का रिटर्न दिया है, तीन महीने में 110% का रिटर्न दिया है और छह महीने में एक सौ इक्यानवे परसेंट का रिटर्न दिया है। अगर हम साल की बात करें तो इस स्टॉक ने तीन सौ इक्यासी परसेंट का रिटर्न दिया है। अगर दो साल की बात करें तो इस स्टॉक ने 660% का रिटर्न दिया है। अगर स्टॉक के परफॉर्मेंस की बात करें तो आउटस्टैंडिंग है। अब हम इस स्टॉक का CAGR कैलकुलेट करेंगे और CAGR को कैलकुलेट करने के लिए मैंने इसका बिगिन वैल्यू दो सौ बावन रुपए लिया है, फाइनल वैल्यू पंद्रह सौ रुपए लिया है और दो सौ बावन से पंद्रह सौ रुपए तक बनने में इस स्टॉक ने चार साल का समय लिया है, इसलिए मैंने टाइम ऑफ ईयर चार साल लिया है। और इसका CAGR पंद्रह सौ डिवाइडेड बाई दो सौ बावन की power one divided by four minus one is equal to one point five six minus one is equal to zero point five six निकल कर आ जाएगा। अगर हम इस स्टॉक के एनुअली रिटर्न की बात करें तो 56% निकल कर आएगा। और फ्यूचर वैल्यू को कैलकुलेट करने के लिए मैंने 56% का रिटर्न नहीं लिया है, हालांकि मैंने उससे कम ही रखा है जो कि मैंने 45% लिया है। और 45% के अकॉर्डिंग इसका फ्यूचर वैल्यू कैलकुलेट करेंगे। हालांकि 56% बहुत ही ज्यादा है, बट 56% भी डेफिनेटली हो सकता है। जिस हिसाब से इस स्टॉक ने रिटर्न दिया है उस हिसाब से 56% लेना भी ठीक है। और इस शेयर में हमारा टोटल इन्वेस्टमेंट 20 शेयर का होगा जिसका करंट प्राइस पंद्रह सौ रुपए है और हमारा टोटल इन्वेस्टमेंट कॉस्ट तीस हजार रुपए निकल कर आएगा और हम इसमें 25 साल के लिए इन्वेस्ट करेंगे और इसका फ्यूचर वैल्यू बत्तीस करोड़ पैंतालीस लाख उनासी हजार छह सौ छियासठ रुपए निकल कर आएगा। हालांकि ये रकम बहुत ही बड़ा है, लेकिन इस कंपनी का बिजनेस मॉडल बहुत ही अच्छा है। अगर आप 20 साल के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हो तो इसका फ्यूचर वैल्यू पांच करोड़ छह लाख अड़तीस हजार पांच सौ चौवन रुपए निकल कर आएगा। अगर आप 15 साल के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हो तो इसका फ्यूचर वैल्यू उनासी लाख दो सौ अंठावन रुपए निकल कर आएगा। अगर आप 10 साल के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हो तो इसका फ्यूचर वैल्यू बारह लाख बत्तीस हजार पाँच सौ चालीस रुपए।
निकल कर आएगा। हालांकि ये डिसाइड आपको करना है कि आप कितने साल के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हो। अब हम इस कंपनी के number of demat account opening के बारे में बात करेंगे। हालांकि ये कंपनी ब्रोकर का भी काम करती है और शेयर के डिपॉजिटरी का भी काम करती है और इस कंपनी का कंपैरिजन हम एनएसडीएल कंपनी से कर सकते हैं, लेकिन एनएसडीएल फिलहाल अभी स्टॉक मार्केट में लिस्टेड नहीं है, इसलिए हम cdsl कंपनी का कंपैरिजन नहीं करेंगे। अब हम अकाउंट ओपनिंग के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, cdsl कंपनी ने सन 2013 से 14 के बीच साढ़े चार लाख demat account ओपन किए, सन 2014 से 15 के बीच आठ लाख demat account ओपन किए, सन 2015 से 16 के बीच साढ़े ग्यारह लाख demat account ओपन किए, सन 2016 से 17 के बीच साढ़े चौदह लाख demat account ओपन किए, सन 2017 से 18 के बीच साढ़े पच्चीस लाख demat account ओपन किए और सन 2019 और 20 के बीच 38 लाख demat account ओपन हुए हैं, जो कि एनएसडीएल की कंपनी के मुकाबले बहुत ही ज्यादा इस कंपनी ने demat account खोले हैं और मार्केट में ट्रेडर और इन्वेस्टर भी बहुत ही ज्यादा आ गए हैं, जिसकी वजह से ये कंपनी कस्टमर से बहुत सारी चार्जेस लेती है, जैसे annually charge, transaction charge, IPO charge. अब हम इस कंपनी का ऑपरेशनल इनकम के बारे में बात करेंगे। इस कंपनी का 34% इनकम एनुअली इश्यूअर चार्ज से आता है, 19% इनकम ट्रांजैक्शन चार्ज से आता है, 16% इनकम ऑनलाइन डाटा चार्ज से आता है और 10% इनकम आईपीओ कॉर्पोरेट एक्शन चार्ज से आता है और 4% इनकम ईसीएएस चार्ज से आता है और 4% इनकम डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन चार्ज से आता है और 2% इनकम ई वोटिंग चार्ज से आता है। और जैसा कि आप यहाँ पे देख चुके हैं कि कंपनी अपना इनकम कैसे जनरेट करती है। अब हम इस कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात करेंगे। 20% की हिस्सेदारी प्रमोटर के पास है, 13% की हिस्सेदारी म्यूचुअल फंड के पास है, 2% की हिस्सेदारी फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर के पास है, 20% की हिस्सेदारी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशनल बैंक के पास है, 2% की हिस्सेदारी इंश्योरेंस कंपनी के पास है, 7% की हिस्सेदारी फॉरेन बैंक के पास है, 25% की हिस्सेदारी इंडिविजुअल शेयर होल्डर के पास है और अदर इन्वेस्टर के पास 8% की हिस्सेदारी। और इस कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न भी बहुत ही गजब है और इस कंपनी में दिग्गज निवेशकों ने अपना निवेश किया हुआ है। अब हम इस कंपनी के नेट सेल्स के बारे में बात करेंगे। सन 2017 में 146 करोड़ रुपए था, सन 2018 में 188 करोड़ रुपए था, सन 2019 में एक सौ छियानवे करोड़ रुपए था, सन 2020 में 225 करोड़ रुपए था और सन 2021 में 344 करोड़ रुपए है। हालांकि पिछले साल के मुकाबले बहुत ही ज्यादा है और इनका नेट सेल पिछले 5 सालों से लगातार इंक्रीज कर रहा है, जो कि इस कंपनी के लिए बहुत ही अच्छा संकेत है। अब हम इस कंपनी के नेट प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे। सन 2017 में 86 करोड़ रुपए था, सन 2018 में 104 करोड़ रुपए था, सन 2019 में 115 करोड़ रुपए था और सन 2020 में 107 करोड़ रुपए था और सन 2021 में 201 करोड़ रुपए है। हालांकि इनका प्रॉफिट भी पिछले 5 सालों से इंक्रीज कर रहा है। अगर हम इस कंपनी के नेट सेल्स और प्रॉफिट के रेशियो के देखें तो आउटस्टैंडिंग है और ऐसा आपको किसी और कंपनी में बिल्कुल भी नहीं मिलेगा और ये यूनिक कंपनी है। हालांकि इस सेक्टर में एक और कंपनी है जो कि एनएसडीएल है, बट वो लिस्टेड नहीं है स्टॉक एक्सचेंज पर। अब हम इस स्टॉक के रिटर्न ऑन इक्विटी के बारे में बात करेंगे। सन 2012 में 20 परसेंट था, सन 2013 में 16 परसेंट था, सन 2014 में साढ़े चौदह परसेंट था, सन 2015 में 12 परसेंट था और सन 2016 में 21 परसेंट था, सन 2017 में 17 परसेंट था, सन 2018 में 18 परसेंट था, सन 2019 में 18 परसेंट था और सन 2020 में 15 परसेंट था। हालांकि मेरे पास 21 का डाटा नहीं है, लेकिन इस कंपनी ने अपना रिटर्न ऑन इक्विटी मेंटेन करके रखा है जो कि 15 परसेंट और 20 परसेंट के बीच एग्जिस्ट करता है, जो कि इस कंपनी के लिए बहुत ही अच्छा संकेत है। अब हम इस स्टॉक के रिटर्न ऑन एसेट के बारे में बात करेंगे। सन 2012 में 16 परसेंट था, सन 2013 में 13 परसेंट था, सन 2014 में साढ़े ग्यारह परसेंट था, सन 2015 में 8 परसेंट था, सन 2016 में साढ़े पंद्रह परसेंट था, सन 2017 में साढ़े ग्यारह परसेंट था, सन 2018 में चौदह परसेंट था, सन 2019 में साढ़े पंद्रह परसेंट था और सन 2020 में तेरह परसेंट है। और इस कंपनी ने अपना रिटर्न ऑन एसेट भी मेंटेन करके रखा है जो कि 10 परसेंट और 15 परसेंट के बीच में एग्जिस्ट करता है। अब हम रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड के बारे में बात करेंगे। सन 2012 में 27 परसेंट था, सन 2013 में 20 परसेंट था, सन 2014 में 18 परसेंट था, सन 2015 में 17 परसेंट था और सन 2020 में 19 परसेंट था। हालांकि इस कंपनी ने भी अपना आर ओ सी मेंटेन करके रखा है जो कि 20 परसेंट और 30 परसेंट के बीच में एग्जिस्ट करता है। अब हम इस कंपनी के डेप्ट टू इक्विटी रेशियो के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, इस कंपनी के पास कोई भी और किसी भी प्रकार का कर्ज नहीं है, मतलब कि ये डेप्ट फ्री कंपनी है। अब हम इस कंपनी के करंट रेशियो के बारे में बात करेंगे और आप जानते हैं कि करंट रेशियो का formula current asset divided by current liabilities होता है। अगर इस कंपनी का करंट असेट इंक्रीज करेगा तभी इस कंपनी का करंट रेशियो भी इंक्रीज करेगा, मतलब कि इस कंपनी के पास लाइबिलिटीज कम होती जा रही है और असेट बढ़ता जा रहा है। और जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, सन 2012 में 8 परसेंट था, सन 2013 में 6 परसेंट था, सन 2014 में 5 परसेंट था, सन 2015 में 2 परसेंट था, सन 2016 में 3 परसेंट था, सन 2017 में 2 परसेंट था और सन 2018 में 3 परसेंट था, सन 2019 में 2 परसेंट था, सन 2020 में 5 परसेंट है। मतलब कि पिछले साल के मुकाबले इस कंपनी ने सन 2020 में अपना एसेट इंक्रीज किया है, जो कि इस कंपनी के लिए बहुत ही अच्छा संकेत है और आप इस कंपनी में बाइंग की अपॉर्चुनिटी बना सकते हैं। अब मैं आपको टिकर टेप की वेबसाइट के जरिए इस स्टॉक के फंडामेंटल के बारे में बताना चाहता हूं। जैसा कि आप यहां पे देख सकते हैं, इसका मार्केट कैपिटल पंद्रह हजार छह सौ बानवे करोड़ रुपए है। हालांकि एक मिड कैप कंपनी है और इस कंपनी का पी रेशियो 78 है और ये स्टॉक 20 के पीवी मल्टीपल पर मिल रहा है और ये स्टॉक एफडी से बहुत ही अच्छा रिटर्न दे रहा है। इसका डिविडेंड भी बहुत ही अच्छा है और इस स्टॉक में तीन एनालिस्ट में से दो एनालिस्ट की राय है कि हमें इसमें बाइंग करनी चाहिए। और इस स्टॉक का फोरकास्टिंग प्राइस भी हायर साइड की तरफ बहुत ही कम दिया गया है, लेकिन आने वाले समय में जब इसका फोरकास्टिंग प्राइस अपडेट होगा तो ये प्राइस 2000 के ऊपर जाएगा। और इस स्टॉक का फंडामेंटल बहुत ही स्ट्रांग है और ये मेरा फेवरेट स्टॉक है Longterminvestment में और आप करंट प्राइस पर बाइंग की अपॉर्चुनिटी बना सकते हैं। Thank you so much, thanks for watching our video.